हाई फ्रेंड आज में आपको इंपर्टेंग कोशनेघ पता आ जा रहा हूं इसमें इंकलाइंट प्रेंट पर पुलीज लगी होई है और पुलीज से ब्लॉक बंदे हुए है रस्ती कि थरी हमें रस्ती में टेंशन फांड करना है और इसका एक्षरेशन करना है ब्लॉक जब हमसे यह से सब्सक्राइब स्क्राइब सब्सक्राइब um जो प्लस में है वो प्लस में है और जो माइनस हो जाएगा जो अपोजिट डिरेक्श में हो माइनस लिग देंगे क्यूंकि नीची तरफ फोर्स लग रहा है त्व एमजी नीची तरफ फूर्स लेगा यह ब्लोक का और अपन टोटल मास यह ब्लस टैन हो जाएगा टैन से डिवाइड कर देंगे जी की विल्यू 10 मीटर पर सेकंड इसकायर लेंगे इंकी ग्रिविटी फॉर्स यह होता है 9.8 होता है एक्ष्यमेट इसे 10 एज्यूम कर लेता है 10 डेलेते है 9.8 को अब इसे स्वाल करेंगे तो यहां से देखेंगे यह आएगा 4.5 मीटर पर सेकंड इसकायर यह एक्ष्यमेट आगिया इसका इस वाले फ्लोक का व्लोक का अबीडी देखें हमं तो नीचे की तरफ ग्रियूटेशनल फ्लोस लग रहे है तो इसमें यह उपर की तरफ मूब कर रहा है इसनिए यह तीए ज़ादा हो वा किम्कि उपर की तो जा रहा है ती-A tension भाए रहा है ती- aha गर ने के होगा ग्जा एकल टू हो औरinkळार कि तरफ लारा है तो M दू यह मास इसका आइकल हो जाएगा इसे दर कर आएंगे 2 ग्लस 2 js 2 into 2G 20 हो जाएगा 10 lying value इसकी 4.5 लाएगा एकी value तो जाएगा 29 newton और हम यहाँ पर देखें 5 kg वाले block में block C है यह इसमें नीची की तरफ फोर्स लाएगा Tc उपर है क्योंकि नीची की तरफ जा रहा है इसलिए इसमें 5G जाद है इसमें क्योंकि नीची तरफ मोग हो रहा है downward direction में तो 5G minus Tc is equal to MA यानि 5A 5G plus 5A sorry minus 5A is equal to यह जाए 50 minus 5 into 4.5 जो हमने expression निकाला है गोहीं लगा रहा है यह जाए 22.5 और इससे solve करेंगा तो हम हो जाएगा 27.5 newton thank you very much और यह वीडियो अच्छे लगी तो आप इसे like करें share करें और subscribe करें thank you very much